बाल अधिकार संरक्षन आयोग की अध्यक्ष प्रियंग कानगुन को ने दिल्ली में एक किशोरी के जगहन्य हत्याकांड पर कहा कि आरोपी साहिल किशोरी का देहिक शोशन करना चाहिए दिल्ली में किशोरी हत्याकांड के मामले में राजची बाल अधिकार संरक्षन आयोग की अध्यक्ष प्रियंग कांगुन्गू का बयान सामने आये हैं विरोब करने साहिल की चांखु उसे गोगात्या कर दी आरोपी साहिल को मृत्यव द्न्ज मिलना चाहिए मारीध ताकतों की सहायता से इस तरह की गति-वीधियों को अंजाम दिया जा रहा है दिल्ली के मामले में सभी को और समाच को गंभीरता से लेने की आविशक्ता है देखे हमको जानकारी मिली है कि एक व्यक्ति जिसका नाम साहिल है वो अपनी पहचान बदल कर एक बालेका को एल्यूर करके उसका देहिक शोशन करना चाह रहा था बालेका ने जब इसका विरोध किया तो उसने उसकी हत्या कर दी इस तरीके की घटनाए एक योजना बद तरीके से देश के कई भागों में सामने आई है ये ट्रैफिकिंग का प्रयास है ये ग्रूमिंग का प्रयास है दुनिया के अनेक देशों ने ग्रूमिंग के खिलाफ काम शुरू किया है बारत में पोक्सो एक बहुत सशक्त कानून है जो बच्चों को 18 वर्ष से कम उम्र में योन हिंसा से योन शोशन से बचाने के लिए प हम कोशिश करेंगे कि इसको मुर्तियो दर्ण मिले। पहली किस्त बहनों के खाते में आ जाएगी एक हजार रुपया की पहली किस्त। हम करते हैं सत्य का अनुवेशां तखल नियूज आप देख रहे हैं तखल नियूज हम करते हैं पहली किस्त।